काफ़ी दिनों से मुझे पनीर टिक्का खाने का बहुत मन कर रहा था, इसीलिए मैंने इसको घर पे ही बना लिया। तो चलिए देखते हैं पनीर टिक्का कैसे बनाएँ। यहाँ पर मैं खट्टा दही इस्तेमाल कर रही हूँ और और थोड़ा सा खट्टा के लिए और टेस्ट के लिए नींबू का रस इस्तेमाल कर रही हूँ। ये जो चीज़ मैंने डाली है, ये है तंदूरी मसाला। ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है इस रेसिपी का। और लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, ब्लैक पेपर, गरम मसाला पाउडर देकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। नमक स्वाद अनुसार इसको ऐड करना है। ऐड करने के बाद रिफाइन ऑयल इसमें ऐड करना है। सरसों का ऑयल मत ऐड कीजिएगा और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर अदरक लहसुन का पेस्ट थोड़ा सा देकर अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद पनीर मैंने लिया है, छोटे छोटे क्यूब करके रखा था ऐसे और उसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ऐसे मैं मिक्स करने की कोशिश कर रही थी लेकिन सही से नहीं हो पा रहा था, इसीलिए चम्मच को हटाया और मैंने अपने हाथों के मदद से इसको अच्छे से मिक्स कर दिया। मैं एक एक करके अच्छे से कोटिंग कर देना है। कोटिंग करने के बाद जो भी वेजिटेबल्स आपको ऐड करना है, जैसे मैंने यहाँ पर अनियंस लिया है और टमाटर, कैप्सिकम, आपके पास बेल पेपर हो तो उसको भी आप ऐड कर सकते हो। इसको अच्छे से मिक्स करके थर्टी मिनट्स के लिए रख देना है। फिर एक फ्राई पैन लेना है, उस पर रिफाइन ऑयल देकर रिफाइन ऑयल को अच्छे से गर्म होने के बाद पनीर को थोड़ा सा सेक लेना है। इससे क्या होता है ना, टेस्ट जो है वो बहुत बढ़िया होता है। मैंने इसको डायरेक्टली बर्न नहीं किया है, इसको थोड़ा सा फ्राई किया है। आप इस प्रोसेस में थोड़ा सा ट्राई कर सकते हो। गैस का फ्लेम जो है वो हाई टू मीडियम के बीच पे रखिएगा।
बेसिकली क्या होता है, एक ही रेसिपी को बनाने का सबका अलग अलग प्रोसीड्योर होता है। तो इस प्रोसेस से थोड़ा सा बना कर देखिए और अच्छा लगे तो ट्राई कीजिएगा दोबारा।
ऐसे ब्राउनिश कलर आने तक इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। फिर उसके बाद कढ़ाई को साफ़ कर लीजिएगा, नहीं तो चिपक जाएगा ये जितने भी सब्जी है। तो उसके बाद साफ़ करने के बाद फिर से उस पर थोड़ा सा ऑयल ऐड करना है और इसको सारे जितने सारे वेजिटेबल्स हैं अच्छे से मतलब थोड़ा बहुत फ्राई कर लेना है। बहुत अच्छे से फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये सही से नहीं रहेगा। फिर उसके बाद एक ऐसे स्टिक लेना है, मेरे पास ऐसे काफ़ी सारे स्टिक्स पड़े थे तो मैंने इसको एक एक करके जैसे टमा, टमाटर सबसे पहले दिया, उसके बाद पनीर के टुकड़े को दिया, फिर उसके बाद कैप्सिकम ऐड किया, फिर अनियंस ऐड किया। ऐसे करके पूरा फिल कर लेना है। यहाँ पर मैंने चार स्टिक, चार पांच स्टिक लिए थे और सबको अच्छे से फिल कर दिया। फिल कर देने के बाद गैस के फ्लेम को थोड़ा सा हाई रख के इसको थोड़ा सा सेक लेना है अच्छे से और ध्यान से सेकिएगा ताकि जल ना जाए। जैसे कि देख पा रहे हो मसाला जल रहा है ना, इस वजह से थोड़ा सा इसका जो आग है इधर उधर वो हो रहा है, बिखर रहा है। सो, इस सिचुएशन में आप इसको कंप्लीट कर लीजिएगा ध्यान से, उसके बाद इसको ट्राई कीजिएगा। मैंने यहाँ पर मेयोनीज़ और हरी चटनी के साथ ट्राई किया है। आप मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि कौन सी चटनी आपको ज़्यादा पसंद है। हालांकि मुझे मेयोनीज़ ज़्यादा पसंद है। Thanks for watching.